गुद मॉर्निंग, आज पुषकर में हमारा लास डे है, आज हम लोग चेक आउट कर रहे हैं थोड़े दिर में, चेक आउट से पहले थोड़े दिर बैठी हुई थी, कल का दिन हमारा ओसम गया, हमने बहुत सारे शॉपिंग किये, बहुत सारे स्ट्रीट फूट ट्राइ किय जैसे रबडी मालपोवा हो गया, कड़ी कचोरी हो गया, लेकिन ये सब मैं शूट नहीं कर पाई, क्यूंकि मैं खाने में बिजी हो गई थी और तब तक मेरा खाना खतम हो गया था, ओवरल पुशकर मेरे लिए एक memorable trip है, कुछ चीज मैं बात करना चाहूंगी, जैसे वीडियो हमने जब स्टार्ट किये थे, तब क्या point of view से था हमारा वीडियो, क्या-क्या aspects हम दिखाना चाते थे पुशकर को लेके, दो important चीज़े थे, First, पुशकर as religious place, Second, पुशकर a weekend getaway, तो first point पे आते हैं, religious place के तरफ, पुशकर एक बहुती सुन्दर, बहुती खुबसूरत, बहुती spiritual place है, यहाँ पे अगर आप आएंगे, अप, Actually, not only just Brahma temple, यहाँ पे कुल मिला के, शार्द आपको 80 temple मिलेंगे, 80, जो जिनके अलग-अलग मानियता है, तो अगर आप religious person है, आपको temples visit करना person दे, तो definitely आप visit कीजिए, जैसे कल हमने अपना day start किये थे, गुरुद्वारा से, बढ़िया था गुरुद्वारा, Actually, मुझे लंगर में खाने का बहुत मन था, लेकिन तब तक लंगर बंध हो गया था और हम खाने ही पाए, गुरुद्वारा का trip awesome था, गुरुद्वारा मैं अच्छे से गुमी हूँ, उसके बाद छोटे छोटे पुश करके गलियों से गुमना, मुझे बहुत ज़ादा उदैपूर के गलियों का याद दिला रहा था, गलियों से गुजर के पार्किंग में गए, वहां से जो बाई वॉक हमने टोटल एक 2.5-3 किलोमीटर कवर किये है, जहां पे बहुत सारे street shop है, जहां पे Lord Brahma जी का temple है, सारे बहुत awesome थे, magical था, सही मैं magical था, मैं actually spiritual person हूँ, मैं बहुत ज़ादा religious person नहीं हूँ, लेकिन जो वहां पे जाके मैं बैठी अंदर, थोड़े देर वहां पे जो बैठ पाई, 5 मिनिट, वो कुछ अलग experience था, मैं किसी भी चीज़ के साथ उसका comparison भी नहीं कर सकती हूँ, बिलकुल नहीं, क्योंकि मुझे वो कुछ मिनिट का जो सुकून मिला था, वो मेरे लिए एक achievement है, मेरे लिए एक बहुत ही special moment है, जिसको महसूस किया जा सकता है, explain बिलकुल नहीं किया जा सकता है, तो यह जो aspect है पुश करके, जो religious place है, घाट के पास आप आईए, थोड़े दिल लेक के साइड में आप बैठिये, यह definitely बहुत memorable है, तो जो लोग religious person है, जिनको ऐसे ही पुश कर आना है, वो लोग definitely पुश कर आए, और बहुत सारे temple है, गुरुद्वारा है, लोड ब्राम्भाजी का temple है, आप लोग प्लीज विजिट कीजिए, आपके लिए एक awesome memorable trip होने वाला है, अभी हम आते हैं, weekend gateway के तरफ, weekend gateway के लिए पुश कर एक और awesome जगा है, हम अभी जिस resort में है, आनन्ता Spa and Resort, यह एक five star property है, जो कल थोड़ा सा मैं आप लोगों को दिखा चुकी हूँ, यह खुद में इतना, यहाँ पे आपको लगेगा कि आप एक mini forest के अंदर बैठे हैं, चारो तरफ इतना greenery है, इतना greenery है, आपको mesmerize कर देगा, night time, यह completely आपको एक forest का feel देगा, आपको लगेगा कि कुछ dense forest के अंदर आप बैठे हुए है, अभी तो winter season चल रहा है, और यह कुछ hill station से कम ठड़ नहीं है, यहाँ पे, freezing cold है, तो जादा हम बैठी नहीं पाए, यह resort को आप by walk और cycle चला के भी cover कर सकते हैं, यहाँ पे cycle rent पे मिलते हैं, आपको चाहिए तो आप cycle लेक ले लीजिए, वो cycle चला के पूरा घूमी है, तो यह resort आपके लिए एक perfect weekend gateway हो सकता है, अगर आप चाहते हैं तो, और यहाँ पे बस यही एक must resort है, ऐसा भी नहीं, मैं यहाँ पे आने के बाद और कुछ resort भी explore किया हूँ, जो actually awesome है, तो अगर आप लोग पुश कर आना चाहते हैं, अगर आपका plan पुश कर है, तो आप कुछ और resort भी try कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है, अननता स्पायन resort जहाँ पे हम हुए है, यह तो एक बार आपको try करना ही चाहिए, क्योंकि इसका जो एक mini Amazon जैसा लगा है, Amazon थोड़ा जादा हो गया बोलना, लेकिन सही में एक forest का feel दे रहा है, अभी तो यह मन की बात है, हम कभी कभी छोटे से जगा को भी कितना खुबसूरती से दिखा देते हैं, और खुबसूरत जगा को भी किसी के आँख उतना खुबसूरती से नहीं देख पाता है, जितना वो है, तो इसलिए यह अपने सोच के उपर है, मुझे यह जगा बहुत पसंद आया, मुझे यह जगा बहुत ब्यूडिफुल लगा, तो मैं चाहता हूँ अगर weekend gateway प्लान कर रह है, यह मैं ना बताऊंगी भी तो चलेगा, क्योंकि मैं अपने audience को इतना underestimate नहीं करती हूँ, मुझे पता है, अगर आप यह वीडियो देख पा रहे है, तो definitely आप लोग सर्च कर सकते है, and आपको इनके website पे भी मिल जाएगा, सारे details, क्योंकि शायद मैं सीजन में आई हूँ आप आपसीजन में आ सकते है, या मैं कहीं पे आपसीजन में हूँ, आपसीजन में जा सकते है, तो यह सारे चीज़ों को base करके टैरिफ का change होता रहता है, तो एक टैरिफ बोल पाना बहुत मुझकिल, और वो जानके भी आपको कुछ फाइदा नहीं है, अगर आप प्लान क यहां पर आने के लिए तो प्लीज सर्च कर लेजिए उस टाइम उस डेट में क्या टारिफ चल रहा है आपको पता चल जाएगा बट यहां पर एक चीज़ मेंशन करूंगी यहां का फूट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है अगर आप आला काटे भी और करना चाहते हैं वह भी लेकिन मुझे नहीं लगता है वो कुछ इशू है क्योंकि जादातर आपका मन किये तो यहां पर खाईए ना मन किये तो बहुत सारे रेस्टोरेंट बाहर है वहां पर खाईए स्ट्रीट फूट ट्राइ कीजिए तो बहुत सारे आप्शन है अल्रेडी जैसा आपको समझ मे यह वीडियो मैं किने डेडिकेट कर रही हूँ हां उन लोगों को जो लोग नहीं आ पा रहे है फिजिकली लेकिन जिनको मन है लौड ब्रहम्हा का एक दर्शन उनको करना चाहिए उनके लिए और बस उनके लिए ही नहीं आप सब के लिए जिन लोगों को एक अच्छा वीक लेके जा रही हूँ बहुत सारे हैपी पीसफूल स्पिरिच्यूल मेमरी मैं साथ में लेके जा रही हूँ ऐसे बहुत सारे चीजे होते हैं जो कैमरा कैप्चर नहीं कर सकता है लेकिन हमारे आखों ने वो सारे चीजों को बंद कर लिया है मन के अंदर तो व्लोग देखना देखना, देखके जगा को विजिट ना करके, यह देखके इंस्पायर होके, अगर आप लोग भी यहाँ पर आएंगे और अपना अच्छा सा टाइम स्पेंड करके जाएंगे, वो एक्चली मेरे लिए अचीवमेंट होगा, मेरा कोशिश यही है, आप सब लोग ट्रावल किजिए, बहुत सारा ट्रावल कीजिए, क्योंकि ट्रावलिंग एक ऐसा चीज है, जो हमें बहुत जादा एडूकेट करते हैं, ओ वहाथ जारा इंफॉमेशन देते हैं, नौलजबल बनाते हैं, हमें अजर्शं करना सिखाते हैं यह ट्राविलिंग ही है जो इतने सारे चीजों को एक जगा पर लेके आते हैं तो मेरे साथ आप लोग भी ट्राविल कीजिए और मुझे बताते रहिए और कौन सा जगा है जो मैं जाने के बाद देख के आप लोग जाना चाहते हैं मैं डेफिनेटली करूँगी वो जगा कवर करने के लिए करूँअ जब शर्ट रालेंग व्यावाट प्रखेष अगरलिक आनसागर लेक अजमेर में है अक्चली पुशकर भी अजमेर डिस्टिट के अंदर ही आता है हम रिटर्न में एक 10 या 12 किलोमीटर में हमें ये लेक पड़ा ये लेक मेरा फर्स टाइम नहीं है इससे पहले भी मैं आ चुकी हूँ लेकिन इससे पहले जब हम आयते हैं हम ऊपर रेस्टूरेंट में बैठेते हैं अब हमके हाट में अब बहुत कम है जिस वज़े से हम अभी नीचे सिट आउट में बैठे है अजमेर आप कैसे आसकते हैं क्योंकि अजमेर डिस्ट्रिक्ट में है या पुश कर अब कैसे आ सकते हैं बहुत सारे option रहेगा definitely आपके पास आने का आपको पता भी है लेकिन मैं अपने तरफ से बताना चाहती हूं अगर आप flight में travel कर रहे हैं किसी भी city से अब जैपूर आजाईए जैपूर airport आजाईए ज अजमेर स्टेशन आप कौन से सिटी से बिलॉंग कर रहे हैं आपको बेटर पता रहेगा आप उहां से देखके अजमेर के लिए ट्रेन ले लिजिए अजमेर स्टेशन में उतरने के बाद 10 से 12 किलोमेटर है आप कुछ भी taxi ले सकते हैं कुछ state bus भी available है वो भी आप कर सकते ह और एक चीज अजमेर से पुषकर के लिए बाइक रेंट पे भी मिलते हैं तो अगर आप single traveler, solo traveler है या couple travel कर रहे हैं तो definitely अजमेर उतरने के बाद अगर आपके पास luggage नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं एक बाइक रेंट करके भी पुषकर जाके आ सकते हैं सो अभी तक का यही था मेरा जर्नी अभी हम लोग यहां पर लंच करेंगे लंच करने के बाद अच्छा एक बोर्ट जा रहा है फिछे से अगर देख पा रहे है तो उसका आवाज इतना जादा है ना मेरा वॉइस शायर डिस्टब हो रहा होगा कोई नहीं यह तो होता रहे कर रहे हैं तो अभी हम लोग ब्रंच कर रहे हैं ब्रेक्फस्ट और लंच मिला के ब्रंच करके हम लोग निकल जाएंगे कोटा के लिए बहुत मेमरेबल ट्रिफ था हमारा मैंने बहुत खूब एंजोई किया है मुझे लगता है आप जो लोग भी मेरा वीडियो देख रहे हैं आप लोग भी एंजोई किये हैं बने रही है हमारे वीडियो के साथ अगर मैं यह हरे टाइम नहीं बोलती हूं लेकिन सही में अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए वीडियो को क्योंकि इसे और कुछ नहीं एक मोटिवेशन मिलता है एक एंकरेजमेंट मिलता है तो सपोर्ट कीजिए और वने रहिए थांक यू एंड स्टे ट्यून्ड हो झाल झाल कर दो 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 झाल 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 झाल